पंजाब में इस बार त्रिकोणीय मुकाबला होने जा रहा है और ऐसा पहली बार है जब शिरोमणि अकाली दल, बीजेपी गठबंधन और कांग्रेस को किसी तीसरी ताकत से सीधी टक्कर मिलेगी।
22 तारीख दिन मंगलवार यानी कि ਅੱਜ।
117 विधानसभा सीटों वाले पंजाब का सिंहासन इस बार किसे मिलेगा? 2017 में पंजाब में किसकी सरकार बनेगी? इस पर इस बार 11 मार्च से पहले कोई भी कयास लगाना बस जल्दबाजी भर होगा। वजह है पंजाब में हो रहा इस बार का त्रिकोणीय मुकाबला। पंजाब के इतिहास में ऐसा पहली बार हो रहा है जब अकाली दल और कांग्रेस के अलावा आम आदमी पार्टी की शक्ल में कोई तीसरी ताकत चुनाव मैदान में है। 2014 के लोकसभा चुनाव नतीजों को विधानसभा की सीटों के हिसाब से देखें तो अकाली बीजेपी 46, कांग्रेस 36, आम आदमी पार्टी 33 और लोक इंसाफ पार्टी 2 सीटों पर आगे थी। यानी अकाली बीजेपी, कांग्रेस और आम आदमी पार्टी में तकरीबन बराबरी का मुकाबला था। लोक इंसाफ पार्टी लुधियाना के बैंस बंधुओं की पार्टी है। लोकसभा चुनाव में वो 2 विधानसभा क्षेत्रों में सबसे आगे रही थी। एक विधानसभा चुनाव क्षेत्र ऐसा था जहां लोक इंसाफ पार्टी और आम आदमी पार्टी के वोट साझा सबसे ज्यादा थे। इस बार लोक इंसाफ पार्टी और आम आदमी पार्टी के बीच गठबंधन है, यानी दोनों पार्टियां 36 सीटों में एक साथ चुनाव मैदान में उतरी हैं। वैसे पंजाब में हर चुनावी मुकाबला अकाली दल और कांग्रेस के बीच सिमटा रहा। इससे पहले भारतीय जनसंघ और बाद में बीजेपी ने पंजाब में आधार और जनाधार बढ़ाने की कोशिशें की थी, मगर ज्यादा कामयाबी नहीं मिली। 1990 के दशक से बीजेपी का अकाली दल से गठबंधन है। 2012 के विधानसभा चुनाव में कांग्रेस और अकाली बीजेपी गठबंधन में कड़ी टक्कर हुई थी। 2012 के आंकड़ों पर नजर डालें तो कांग्रेस को 40.1% वोट मिले, जबकि अकाली बीजेपी गठबंधन को 41.9% वोट मिले। इसमें 37.7% वोट अकाली दल को मिला, जबकि 7.2% वोट बीजेपी को मिले थे। लेकिन सीटों के मामले में कांग्रेस 46 पर सिमट गई, जबकि अकाली बीजेपी गठबंधन को 68 सीटें मिली थी, जिसमें 56 सीटें अकाली दल को जबकि 12 सीटें बीजेपी के पास थी। चंद साल पुराने आंकड़े इस बार पंजाब के सियासी समर को और भी चुनौती भरा बनाते हैं। साल 2007 के विधानसभा चुनाव में कांग्रेस ने 40.9% वोट पाकर 44 सीटें जीती थी, जबकि अकाली बीजेपी गठबंधन ने 45.4% वोट लेकर 67 सीटें जीती थी। वहीं 2009 के लोकसभा चुनाव में कांग्रेस को 45.2% वोट और अकाली बीजेपी गठबंधन को 44% वोट मिले थे। खास बात यह है कि 2007 से 2014 के पहले तक जो भी चुनाव हुए उसमें कांग्रेस का वोट परसेंटेज 40% से ऊपर ही रहा। अकाली बीजेपी गठबंधन के साथ भी यही बात रही।
साल 2014 तक के हालात काफी बदल गए और इसकी एक वजह नई ताकत का मैदान में आना था, यानी लोकसभा चुनाव में आम आदमी पार्टी की एंट्री। आम आदमी पार्टी ने पंजाब में सबको चौंकाते हुए 24.5% वोट हासिल किए, जबकि पंजाब की 13 में से 4 लोकसभा सीटों पर कब्जा भी कर लिया। पार्टी के पंजाब में इस प्रदर्शन ने सारे देश का ध्यान खींचा। लोकसभा चुनाव के नतीजों के बाद पंजाब में आम आदमी पार्टी का जनाधार बढ़ने लगा, लेकिन पिछले चंद महीनों में पंजाब का मूड पार्टी को लेकर कुछ बदला है, जिससे आम आदमी पार्टी में खासी बौखलाहट है। लिहाजा पंजाब विधानसभा चुनाव 2017 इसी पृष्ठभूमि पर होने जा रहा है। तमाम आंकड़े बताते हैं कि इस बार पंजाब में न सिर्फ मुकाबला तीन धुर विरोधी ताकतों के बीच है, बल्कि पंजाब में इस बार जीत का स्वाद चखना न कांग्रेस के लिए आसान है, न आम आदमी पार्टी के लिए और न ही बीजेपी अकाली गठबंधन के लिए। Bureau report, India 24/7।
तो पंजाब में इस बार पहली बार के वोटर बड़ी भूमिका निभाएंगे और जालंधर के ऐसे ही वोटरों की बात आपको सुनवाते हैं।
मैं और मैंने पहला वोट किया, बहुत अच्छा लग रहा है। मैंने अपना वोट यूज़ किया है। सही है।
कितने बजे आ गए थे सुबह?
हम 8 बजे से पहले ही लाइन में खड़े थे आकर।
मैं 15 मिनट पहले आया हूँ और पहला वोट मैंने किया है।
कौन सा बूथ था?
66 नंबर बूथ पे।
कैसा फील हो रहा पहला?
बहुत अच्छा लग रहा है जी।
ये एक वो अधिकार है जो कि हमें अगले 5 साल किसी को कोसने से अच्छा है कि अपना फैसला आप खुद ले सके, ठीक है, और अपने फैसलों पे आपको पूरा विश्वास हो।
तो इस बार के चुनाव में कई सीट ऐसे हैं जिस पर सबकी नजर टिकी हुई है और जिसमें लंबी सीट जो है वो भी काफी हॉट सीट मानी जा रही है। विधानसभा क्षेत्र में इस बार विधानसभा चुनाव में पंजाब की सबसे हॉट सीट ये कही जा रही है और यहां पर मैदान में पंजाब के सीएम प्रकाश सिंह बादल हैं। उन्हें कांग्रेस की तरफ से खुद पंजाब कांग्रेस अध्यक्ष कैप्टन अमरिंदर सिंह टक्कर दे रहे हैं। आम आदमी पार्टी से जनरल सिंह भी कांग्रेस और अकाली दल को कड़ी टक्कर देने में लगे हुए हैं, जबकि दूसरी सीट मजीठा सीट जो है वो भी काफी अहम है। मजीठा विधानसभा क्षेत्र को अकालियों का गढ़ माना जाता है और यहां पर त्रिकोणीय मुकाबले में कांग्रेस के लाली मजीठिया का मुकाबला अकाली दल के दमदार नेता विक्रम सिंह मजीठिया और आम आदमी पार्टी के हिम्मत सिंह शेरगिल के साथ है। खुद राहुल गांधी ने यहां मजीठिया के लिए प्रचार किया था। तीसरी सीट की बात करें तो जलालाबाद सीट, पंजाब विधानसभा चुनाव में जलालाबाद विधानसभा क्षेत्र में तीन दिग्गजों की साख कसौटी पर है और हर किसी की निगाह यहां के चुनावी रण पर है। यहां त्रिकोणीय समीकरण होने के कारण मुकाबला कड़ा है और उप मुख्यमंत्री सुखबीर सिंह बादल के मुकाबले में कांग्रेस के रवनीत बिट्टू और आम आदमी पार्टी के भगवंत मान यहां से मैदान में हैं। रवनीत सिंह बिट्टू पूर्व सीएम बेअंत सिंह के पोते हैं और पूर्वी अमृतसर सीट की अगर बात करें तो पंजाब विधानसभा चुनाव में पूर्वी अमृतसर सीट सबसे अहम मानी जा रही है। बीजेपी छोड़कर हाल ही में कांग्रेस में शामिल हुए नवजोत सिंह सिद्धू पूर्वी अमृतसर सीट से हाथ के निशान पर चुनाव लड़ रहे हैं। तो वहीं पूर्वी अमृतसर से बीजेपी के राजेश हनी सिद्धू के खिलाफ चुनावी मैदान में है, जबकि आम आदमी पार्टी के सरबजोत सिंह चुनाव लड़ रहे हैं और यहां भी मुकाबला त्रिकोणीय है। चलिए अगली सीट का रुख करते हैं, नवां शहर सीट। और यहां पर इस क्षेत्र में वंशवाद की राजनीति, पारिवारिक कलह, जातिगत राजनीति, एनआरआई घटक और उम्मीदवारों के बीच रोचक मुकाबला होने की उम्मीद है। यहां कांग्रेस के अंगद सिंह सैनी और आम आदमी पार्टी के चरणजीत सिंह चन्नी और शिरोमणि अकाली दल के जनरल सिंह वाहिद चुनाव मैदान में हैं। इन सबको चुनौती दे रहे हैं बीएसपी के डॉक्टर नछत्तर पाल। चलिए अगली सीट की बात करते हैं, लहरागागा सीट। संगरूर जिले की लहरागागा सीट पर इस बार दिलचस्प मुकाबला देखने को मिल रहा है और इस बार यहां पंजाब के दो बड़े सियासी परिवारों के बीच जंग है। ये सीट कांग्रेस की पूर्व सीएम राजिंदर कौर भट्टल की परंपरागत सीट है और शिरोमणि अकाली दल ने इस बार यहां से सांसद सुखदेव सिंह ढींडसा के बेटे और पंजाब के वित्त मंत्री परमिंदर ढींडसा को उम्मीदवार बनाया है। ढींडसा पिछली बार सुनाम से जीते थे और आम आदमी पार्टी ने यहां से जसबीर सिंह कुदानी को उम्मीदवार बनाया है। अब बात करते हैं भटिंडा सीट की, जो कि काफी महत्वपूर्ण है। पंजाब विधानसभा चुनाव 2017 के मद्देनजर भटिंडा शहरी सीट का प्रभाव ऐसा है कि जो यहां उम्मीदवार जीतता है, सरकार बनने पर मंत्री बनता है। कांग्रेस ने मनप्रीत बादल को मैदान में उतारा है और दूसरी तरफ अकाली दल ने स्वरूप चंद सिंगला और आम आदमी पार्टी ने दीपक बांसल पर दाव लगाया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। पंजाब विधानसभा चुनाव में मालवा क्षेत्र अहम भूमिका निभाता है और 117 सीटों वाली पंजाब विधानसभा की 69 सीटें इस एरिया में आती हैं। ऐसा माना जाता है कि जो मालवा में जीतेगा वही सरकार बनाएगा और सतलुज नदी के दक्षिण में पड़ने वाले मालवा में 13 जिले हैं। 2012 के चुनाव में यहां के वोटर्स ने शिरोमणि अकाली दल को तरजीह दी थी और 2012 के चुनाव में शिरोमणि अकाली दल ने इस एरिया में 33 और कांग्रेस ने 32 सीटें जीती थी।
और इस बार के चुनाव में मुद्दे क्या रहने वाले हैं वो भी आपको बता देते हैं। ड्रग्स पंजाब की ताकत और उसके आवाम मिट्टी और उपज में रही है, और लेकिन कभी हरित क्रांति के लिए दुनिया भर में अपनी पहचान बनाने वाला पंजाब आज युवाओं में ड्रग्स की समस्या को लेकर सुर्खियों में बना हुआ है। एम्स की एक रिपोर्ट के मुताबिक यहाँ के 10 जिलों की कुल 1.23 करोड़ युवा आबादी इसकी चपेट में है। जबकि दूसरे मुद्दे की बात की जाए तो दलितों से जुड़ी समस्याएं जो हैं वो भी काफी अहम मुद्दा नहीं है। यहाँ 32% के साथ पंजाब में दलित वोटर्स की संख्या देश में सबसे ज्यादा है। चुनाव के दौरान सभी पार्टियां इन्हें अपने अपने तरीके से लुभाने में लगी रहती हैं और इन दलितों पर अत्याचार, नौकरी और इस वर्ग के जमीन का टुकड़ा पाने की कोशिशों में होने वाली परेशानी इनसे जुड़े बड़े मुद्दे हैं। कांग्रेस और अकाली ने इनसे जुड़े मुद्दों पर अभी तक अपना रुख साफ नहीं किया है, जबकि आम आदमी पार्टी ने तो इन पर हुए अत्याचारों की जांच कराने और इसी वर्ग से उप मुख्यमंत्री बनाने की घोषणा तक कर दी है। तीसरा मुद्दा जो कि इस बार के चुनाव में काफी महत्वपूर्ण है वो है कानून व्यवस्था। अकाली दल बीजेपी गठबंधन की सरकार के दौरान राज्य की कानून व्यवस्था और भी बदतर हुई है और कभी आतंक से ग्रसित रहा ये राज्य आज अपराधियों के गुटों से त्रस्त है। बेरोजगारी एक बड़ा मुद्दा पंजाब का। 2015 के आंकड़ों के मुताबिक पंजाब के रोजगार कार्यालयों में बेरोजगारों के 3,61,299 आवेदन पेंडिंग थे, लेकिन ये आंकड़े पंजाब की सही स्थिति को नहीं दर्शाते क्योंकि कम शिक्षित या अनपढ़ एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज में रजिस्टर नहीं कराते। बेरोजगारों के सही आंकड़े नेशनल सैंपल सर्वे ऑर्गेनाइजेशन के मुताबिक 55 लाख हैं।